Students welcome in math class chapter हमारा first continue real number exercise करेंगे आज हम 1.4 1.4 में है first question without actually long performing division को परफॉर्म किए बगैर हमने स्टेट करना है कि जो हमारी रैशनल नंबर है गिवन नंबर है, वो टर्मिनेटिंग एक्सपेंशन की फॉर्म में है या नॉन टर्मिनेटिंग। तो एट फर्स्ट सबसे पहले हमारे पास रैशनल नंबर जिसको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में राइट कर सकते हैं, वो हमारे पास where q is not equal to zero rational number होती है। अब रैशनल नंबर को पी बाई क्यू की फॉर्म से हटाकर अगर डेसिमल फॉर्म में लिखते हैं तो हमारे पास उसके टू टाइप्स होते हैं। टर्मिनेटिंग, जब हमारी डिवीजन प्रोसेस खत्म हो जाती है, जैसे हमारे पास रिमाइंडर जीरो हो जाए तो हमारी डिवीजन प्रोसेस एंड मान जाती है, उसको बोलते हैं टर्मिनेटिंग। जब हमारे पास डिवीजन प्रोसेस खत्म नहीं होता तो उसको टर्मिनेटिंग बोलते हैं। तो नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग भी होती है। इसमें ध्यान रहे कि जब हमारे पास रैशनल नंबर है नॉन टर्मिनेटिंग की फॉर्म में होती है तो वो हमेशा रिपीटिंग होती है। जैसे हमारे पास three two three two three two dash dash इस फॉर्म में, यानी नॉन टर्मिनेटिंग भी होगी और रिपीट भी होगी। जो रिपीटिंग का पैटर्न है वो सेम होगा। या फिर हमारे पास zero one two three one two three one two three जो पैटर्न है वो रिपीटिंग का सेम होगा। तो इसको किस फॉर्म में लिखते हैं, जीरो पॉइंट थ्री टू, जो नंबर रिपीट है उसकी बार की फॉर्म में आ जाएगा। यहाँ पे जीरो पॉइंट वन टू थ्री ये बाकी बार की फॉर्म में आ जाएगा। यानी टर्मिनेटिंग हो गई तो हमारी फिनिश, नॉन टर्मिनेटिंग तो हमारा डिवीजन प्रोसेस फिनिश नहीं होगा, continue होगा और रिपीटिंग जो प्रोसेस है वो सेम होगा। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं। ये हमारे पी बाई क्यू की फॉर्म में है। अब बगैर डिवाइड किए कैसे पता लगाए, तो हमारा जो डिनोमिनेटर है यानी क्यू है वही शो करता है कि हमारे पास ये टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग। जब हमारे पास डिनोमिनेटर के जो फैक्टर फॉर्म है, फैक्टर करेंगे, इसके जो प्राइम फैक्टर आएंगे वो फैक्टर फॉर्म हमारे पास या तो सभी के सभी टू की फॉर्म में हो या फिर फाइव की फॉर्म में हो या टू एंड फाइव की मल्टीपल फॉर्म में हो। ऐसा क्यों? क्योंकि टू की मल्टीपल फॉर्म में हमारे पास टेन आता है, फाइव की भी हमारे पास मल्टीपल फॉर्म में टेन आता है, फाइव टू ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन और टू फाइव ज़ा टेन, यानी टेन ही ऐसी एक्सपेंशन नंबर होता है जो सबको कम्प्लीटली डिवाइड करता है। अब देखो इसके अंदर हमारे पास सबसे पहले लास्ट डिजिट फाइव है तो फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव सिक्स ज़ा, फाइव टू ज़ा और फाइव फाइव ज़ा, यानी इसको डिवाइड करने के बाद हमेशा यहाँ हम क्वेश्चन राइट करते हैं। फिर हमारा फाइव से डिवाइड होगा, फाइव से डिवाइड करोगे फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा और फाइव फाइव जा। फिर आप फाइव से डिवाइड करोगे फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा। फिर फाइव से डिवाइड करोगे हमारे पास फाइव वन जा और फाइव फाइव जा, इस तरह से। यानी जो प्राइम फैक्टर आए वो सभी के सभी हमारे पास फाइव की फॉर्म में है, तो इसमें सभी के सभी फाइव की फॉर्म में है। तो then we can say, हम कह सकते हैं कि हमारे पास जो थ्री बाय three thousand one hundred twenty five यानी thirteen by three thousand one hundred twenty five है, क्या हमारे पास ये टर्मिनेटिंग होगी। डेसिमल एक्सपेंशन हमारे पास क्या होगी, टर्मिनेटिंग, यानी हमारा डिवीजन प्रोसेस एंड हो जाएगा। अब हमारे थर्ड पार्ट देखो, इसका डिनोमिनेटर क्या है हमारे पास 455, इसके हम फैक्टर करेंगे। फैक्टर फॉर्म में हमारे पास लास्ट डिजिट 5 है तो डायरेक्ट हम 5 से डिवाइड करेंगे, 5 नाइन जा और 5 वन जा 5। अब ये 91 3 से तो डिवाइड होगा नहीं क्योंकि 9 और 1 10 होता है, sum of the digit is 10, तो it not divide by 3। अब इसको 7 से डिवाइड करेंगे, 7 वन जा 7 और 7 थ्री जा 21, 13, 13 आपका 13 से ही डिवाइड होगा। ध्यान रहे हमारे पास जब यहाँ पे जो नंबर हैं जिनसे हम डिवाइड कर रहे हैं वो नंबर हमारे प्राइम नंबर होनी चाहिए, यानी which number divide by 1 and itself, जो नंबर 1 से और खुद से डिवाइड हो वही हमारे पास यहाँ पे डिवीजन फॉर्म में लेके आएंगे। अभी देखो इसकी फैक्टर फॉर्म क्या हुई, इसकी प्राइम फैक्टर क्या है 5 7 13, या तो सभी के सभी 5 हों या सभी के सभी 2 हो या 5 और 2 की मल्टीपल फॉर्म में हो। ये हमारे पास क्या है, अदर फैक्टर आ गए, अदर नंबर आते हैं हम कह देंगे कि 64 by 455 is non terminating, क्या हमारी डिवीजन प्रोसेस एंड नहीं होगी और क्या होगी, रिपीट होगी, रिपीटिंग हमारे पास रिपीटिंग होगी। अब इसका हम फोर्थ पार्ट चेक करेंगे। सबसे पहले न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से अगर रिड्यूस फॉर्म में होते हैं तो हम उसको रिड्यूस फॉर्म में करेंगे, यानी उसको अगर किसी नंबर से वो डिवाइड होते हैं तो हम उसको डिवाइड करेंगे। यहाँ 5 है, यहाँ पे लास्ट डिजिट 0 है, तो दोनों के दोनों 5 से डिवाइड होते हैं। सबसे पहले हम उसको रिड्यूस फॉर्म में लेके आएंगे, 5 से कट करेंगे, 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन, 5 से कट करोगे 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन, 1 और 5 टू ज़ा 0, ये हमारे पास। अब ये हमारे पास 3 से डिवाइड होता है, बट ये नंबर हमारे पास 3 से डिवाइड नहीं होगा। 3 और 2 5 है, 5 is not divide by 3, तो हमारे पास ये होगी रिड्यूस फॉर्म। अब रिड्यूस फॉर्म को ही हम चेक करेंगे, यहाँ पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर के फैक्टर करेंगे हमारे पास 3 20, 2 से डिवाइड करोगे 2 1 जा 2 और 2 6 जा और हमारे पास 0, फिर 2 से डिवाइड करोगे 2 8 0, फिर 2 से डिवाइड करोगे 4 0, फिर 2 से डिवाइड करोगे 2 0, फिर 2 से 10 और फिर 2 से डिवाइड करोगे 5 और 5 से डिवाइड करोगे 1। यानी जो फैक्टर फॉर्म जो हमारे प्राइम फैक्टर हैं वो किसमें, 2 और 5 के फॉर्म में, यानी 2 की पावर हमारे पास 1 2 3 4 5 6, 2 की पावर 6 और हमारे पास ये हमारी एक्सपेंशन फॉर्म होती है, डेसिमल एक्सपोनेंशियल फॉर्म में होती है। अब ये हमारे फैक्टर हैं क्या है, 2 और 5 की फॉर्म में है, 2 5 ज़ा 10 होता है और 10 ही हमारे पास किसी डिजिट को कम्प्लीटली डिवाइड कर सकता है। ये इसलिए हमारे पास जो 3 बाई थ्री हंड्रेड ट्वेंटी है वो किस फॉर्म में है हमारे पास, क्या होगी, टर्मिनेटिंग होगी। टर्मिनेटिंग क्योंकि हमारे पास टर्मिनेटिंग की फॉर्म में होगा, टर्मिनेटिंग की फॉर्म में होगा, इसकी एक्सपेंशन वो हमारी कंप्लीटली डिवाइड होगी। अब इसका फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट की फॉर्म में हमारे पास क्या हुआ, ये हमारा डिनोमिनेटर है। डिनोमिनेटर को ही हम चेक करेंगे, हमेशा डिनोमिनेटर ही शो करते हैं क्योंकि डिनोमिनेटर से ही हमेशा हम डिवाइड करते हैं, तो डिनोमिनेटर ही शो करेगा this number is terminating and non terminating. अब ये हमारे पास लास्ट डिजिट, अब थ्री से तो डिवाइड होगा नहीं क्योंकि थ्री थ्री सिक्स और four ten, ten is not divide by three. Sum of the digit अगर थ्री से डिवाइड नहीं होता तो वो नंबर थ्री से डिवाइड नहीं होगा। अब इसको सेवन से करेंगे, सेवन फोर जा और सेवन नाइन जा, फिर सेवन से डिवाइड करोगे सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और सेवन वन जा सेवन, यानी जो प्राइम फैक्टर है हमारे पास किस फॉर्म में आ गए सेवन की। तो twenty nine by three hundred forty three is non terminating, non terminating होगी ये जो डिवीजन प्रोसेस है वो हमारी एंड नहीं होगी और रिपीट भी होगी क्योंकि हमारे पास ये रिपीटिंग होता है। तो dear students, complete your work. If you like our video then subscribe and like the video. Thank you. Have a nice day. Press the bell icon ताकि आपको हमारे सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you.